पार्ट एट की शुरुआत में हम सबसे पहले सोयुन को देखते हैं, जो कि जोन को ढूँढने के लिए काफ़ी परेशान था और तभी उसे रास्ते में वही दो फालतू के सीनियर्स मिल जाते हैं जिन्होंने सारा बखेड़ा खड़ा किया था। सोयुन उनसे पूछता है कि जून कहाँ पर है, तुम जैसे साइको लोग यहाँ पर क्यों घूम रहे हैं। और आज सोयुन अपने गुस्से पे कंट्रोल नहीं करता क्योंकि उसे तो पहले ही पता था कि इन लोगों के साथ जून का झगड़ा हुआ है। इसके बाद जिसने हमारे जून को मारा था वो उसे एक पंच मार ही देता है और डेफिनेटली इस हरकत पर मेरा मन करता है कि मैं इनको बिल्कुल सैल्यूट करूँ। और यहीं पे हम सोबिन और जून को देखते हैं, जहाँ पर सोबिन जून से कहती है कि अपना अच्छे से ख्याल रखे। तभी जून उसे रोकता है, उसे रुक जाओ और उसकी कम से कम फर्स्ट एड तो करते ही जाओ। तभी सोबिन वहाँ से जाने लगती है, लेकिन जून की प्यारी सी शक्ल देखकर उसका मन ही नहीं होता। इसके बाद वो जून के साथ अंदर आती है, उसकी फर्स्ट एड करती है और यहाँ पर सुबिन कहती है कि उस सीनियर पर इतनी ज़्यादा गुस्सा आ रही है कि उसके बाल पकड़ कर खींच देगी। जून कहता है कि तुम उसकी हेयर टच कैसे कर सकती हो। तभी सुबिन कहती है कि ठीक है, वो नहीं करेगी। वो लगता है जून सो गया है तो सुबिन उसे छोड़कर चली जाती है, लेकिन जून भाई साहब भी कहाँ सोए हुए थे। और तभी उसे सोयुन का कॉल आता है और वो जून के बारे में पूछता है कि क्या वो सच में ठीक है। तभी जून इसे सरप्राइज होता है, वो कहता है कि सोयुन मेरे बारे में परेशान हो रहा है, क्या मैंने कुछ गलत तो नहीं सुन लिया। मीजू बहुत ही ज़्यादा परेशान थी क्योंकि यंगरान अभी तक वापस नहीं आई थी। और जैसे ही यहाँ पर सुबिन आती है, सुबिन यंगरान को कॉल लगाती है। तभी यंगरान कहती है कि वो रात में नहीं आने वाली। तभी मीजू कहती है कि क्या तुम रात भर सोयुन के साथ रुकने वाली हो। यहाँ पे उन्हें पता चलता है कि यंगरान अपने काम के सिलसिले में कहीं और बिजी है, ना कि सोयुन के साथ। तब मीजू को थोड़ी बहुत शांति मिलती है, लेकिन सुबह उठते ही उसका यंगरान के आगे पीछे घूमना स्टार्ट हो जाता है। वो कहती है कि क्या तुम सच में सोयुन के साथ नहीं थी। तभी यंगरान कहती है कि हाँ मेरी माँ, वो सोयुन के साथ नहीं थी। सुबिन को पता चलता है कि जून को कोल्ड और फीवर दोनों वो रखा है। इसके बाद वो मेडिकल शॉप से उसके लिए टैबलेट्स खरीदती है और यहाँ पर वो जून से मिलने के लिए जाती है। तभी जून उसे जल्दी से हक कर लेता है। पर सुबिन को जूनवान का कॉल आता है और जून को जैसे ही पता चल जाता है कि सुबिन उस बंदे के लिए सच में काम कर रही है। तभी जून उसे बता देता है कि जूनवान उसका बड़ा भाई है। तभी सुबिन कहती है कि क्या वो उसे पूरी स्टोरी बताएगा। तभी जून कहता है कि अभी तो नहीं, आने पर जरूर बता देगा। इसके बाद मीजू और यंगरान कार्ड प्ले करती है। मीजू यंगरान से अपने कार्ड के बारे में पूछती है। तभी यंगरान उसे बताती है कि तुम जिससे प्यार करती हो उसे तुम्हें जल्दी से कन्फेस कर देना चाहिए, लेकिन उसमें थोड़ी दिक्कत हो सकती है। तभी मीजू सोचती है कि वो तो सोयुन को जल्दी से जाकर प्रपोज कर देगी। और यंगरान जब खुद का कार्ड चेक करती है तो उसे, उसे पता लगता है कि उसकी जिंदगी में तो बस डार्कनेस ही है और उजाला उसे दूर दूर तक कहीं नहीं दिख रहा। उसके बाद यंगरान और सोयुन एक दूसरे से बात ही कर रहे थे। तभी यंगरान सोयुन के लिए कॉफी लेने के लिए चली जाती है और इतने में ही मीजू वहाँ पर आ जाती है और वो सोयुन से उसका नंबर मांगती है। तभी सोयुन उसे मना कर देता है। वो कहता है कि वो उसे नंबर कैसे दे सकता है। तभी मीजू कहती है कि उसने इतनी जल्दी उसे मना कर दिया। तभी जून कहता है कि हाँ वो उसे नंबर नहीं दे सकता। इसके बाद मीजू वहाँ से चली जाती है और वो उसे थोड़ा गुस्सा भी आ रहा था, लेकिन वो सोयुन से कुछ कह भी तो नहीं सकती थी। और यहाँ पर यंगरान जब आती तो मीजू को जाते हुए देख लेती है। सोयुन भी उसे कुछ छुपाता नहीं है, वो भी उसे बता देता है कि वो उसे उसका नंबर मांग रही थी लेकिन मना कर दिया। तभी यंगरान कहती है कि वो बस नंबर ही तो मांग रही थी, वो तुम्हें दे देना चाहिए था। तभी सोयुन कहता है कि नहीं ऐसी बात नहीं है। यहीं पे जून काफ़ी ज़्यादा खुश था क्योंकि उसे अब काफ़ी अच्छे फ्रेंड्स और उसकी ज़िंदगी भी काफ़ी अच्छी चल रही थी। और तभी जब वो बाहर निकलता है, पास एक बंदा आता है जो कि हमें पता ही है किसी सिलसिले में ही आया होगा और वो जून से पैसे ही मांग रहा था। तभी जून उसे मना कर देता है। वो कहता है कि अब वो किसी को भी ऐसे पैसे नहीं देने वाला जैसा कि वो पहले देता रहता था।
और यहाँ पर वो उस बंदे से कहता है कि तुमने पहले ही मुझसे बहुत सारे पैसे लिए हुए हैं तो उसे वापस कर दो। कह देता है कि क्या उसके साथ आकर रह सकता है। तभी जून उसे कहता है कि नहीं, वो सोयुन के साथ रह रहा है। और उस बंदे को भी पता होता है कि जून तो हमेशा से अकेला रहता है तो ये झूठ क्यों बोल रहा है। और यहीं पे तीनों बैठकर इसी बारे में बात कर रहे थे। सोयुन का जो करेक्टर है वो जून में बिल्कुल उभर उभर कर दिख रहे हैं और ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। और वो कहते हैं कि पिछली बार देखा था कि जून कितना ज़्यादा स्कैरी लग रहा था, जिससे वो हमें खा ही जाएगा। यहाँ पर ये बात करते हैं और इन्हें भी पता रहता है कि जून वहाँ दरअसल हमारे जून का भाई है। और वो कहते हैं कि जून का तो हमें कुछ पता ही नहीं है, उसका एक बड़ा भाई है, लेकिन वो हमेशा से कहता है कि वो अकेला बंदा है। ये भी कह रहा था कि सोयुन उसका रूममेट है। तभी जून वहाँ पर आता है और शायद उसने सारी बातें सुन ली थी, लेकिन फिर वो इन सभी पर गौर नहीं करता। इसके बाद उसी बंदे को बात करने के लिए बुलाता है जिसके साथ उसकी फाइट हुई थी और वो कहता है कि वो पुलिस को बता देगा कि तुमने मुझे मारा था और उस टाइम पर तो बहुत सारे विटनेस थे, तो पुलिस को ये सब तो बता ही देगा। तभी वो कहता है कि ठीक है, तो वो भी ये पुलिस को ये बात बता देगा कि सोयुन ने उसे पंच मारा था। जून उसे डील करता है, मैं उस वो वाली बारे में अपना मुँह बंद रखना कि सोयुन ने उसे पंच मारा था। और यहाँ पर जून का इतना कैरी सा बिहेवियर देखकर उसे भी थोड़ा डर लग जाता है। और यहाँ पर जून तो इसी बात से खुश था सोयुन ने उसके लिए इसे पंच मारा था। बाद वो खुशी के मारे फूल जाता है और वहां से भागने लगता है। वो क्लास में सीनियर फिर से जून के बारे में बात कर रहे थे, तभी सोयुन उसे चुप करा देता है और इतने में ही जून वहां पर आ जाता है और उन सीनियर से कहता है कि उसने क्या कहा था कि अगर कुछ उल्टा सीधा हुआ तो वो जाकर सीधा पुलिस को बता देगा और फिर तो तुम सभी की खैर ही नहीं। उसके बाद वो सभी चुप भी हो जाते हैं। तभी जून सोयुन का पीछा करता है और उसे thank you बोलता है कि उसने उनको पंच मारा था कि अब वो उसके बारे में सच में केयर करता है। तभी सोयुन कहता है कि हाँ हाँ अभी इस बात को कितनी बार दोहराओगे। तभी जून तो ये बात बंद ही नहीं करता, वो कहता है कि तुम सच में मुझे पसंद करते हो, तुम सच में मुझे इतना अच्छा मानते हो। और इतने में ही सोयुन को एक कॉल आता है, बाद उसके चेहरे के रंग ही उड़ जाते हैं और जून भी समझ जाता है कि कोई बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम हुई है। जैनी को देखते हैं जिसे अपनी फीलिंग्स के बारे में पता चल गया कि वो हमेशा से सुबिन को ही पसंद करता है। इसके बाद वो सुबिन के पास आता है, वो कहता है कि क्या तुम दोनों सच में सीरियस हो। और ये बात ये बंदा कम से कम हजार बार पूछ चुका है। और वो कहता है कि वो सुबिन को बचपन से पसंद करता है, जब उसकी मॉम से छोड़कर गई थी तो उन्होंने मुझसे कहा था कि वो सुबिन के साइड हमेशा रहे। सुबिन इस बात पे गिल्टी फील करती है। यहाँ पर वो सुबिन को प्रपोज कर देता है, लेकिन सुबिन उससे कहती है कि बहुत ही ज्यादा लेट हो चुका है, उसके पास कोई और है जिसे वो लाइक करती है। ये समझ जाता है कि शायद ये अब कुछ ज्यादा ही लेट हो चुका है, मतलब जो काम करना है वो पहले ही कर दो क्योंकि बाद में उसे पछताना ही पड़ता है। मीजू और यंगरान इस बारे में बात करती हैं, उन दोनों को ही पता रहता है कि ये दोनों ही सोयुन को लाइक करती हैं। मीजू कहती है कि वो तो सोयुन को जल्दी से प्रपोज करने वाली है। तभी यंगरान भी उसका साथ देती है और वो कहती है कि ठीक है, तुम्हें जो करना है वो तुम कर सकती हो। मीजू कहती है कि उसे भी पता है कि यंगरान सोयुन को पसंद करती है, क्या उसने कभी अपनी फीलिंग्स को शेयर नहीं किया? तभी यंगरान कहती है कि उससे कभी टाइम ही नहीं मिला। सोयुन को देखते हैं जैसे वो कॉल उसके भाई की तरफ से आया था क्योंकि उसकी की हालत बहुत ही ज़्यादा सीरियस है और उन्हें जल्दी से सर्जरी की ज़रूरत है। इसके बाद सोयुन डिसाइड करता है कि वो अपनी कॉलेज से ड्रॉप आउट कर देगा।
इसके बाद वो यहाँ पर प्रोफेसर के पास आता है। जो प्रोफेसर रहती हैं वो प्रोफेसर पार्क को कॉल करती हैं। बस सोयुन का भाई उससे मिलने के लिए आता है, जो कि सबसे पहले जून से मिलता है। तभी जून उसे लेकर सोयुन के पास चला जाता है। उसका भाई सोयुन की हालत देखता है तो वो भी बहुत ज़्यादा बुरा फील करता है। वो कहता है कि वो पुलिस की अकेडमी छोड़ देगा और वो अपने भाई के साथ काम करेगा, क्योंकि वो नहीं चाहता कि अब उसका भाई ऐसा सफ़र करे। सोयुन उस पर गुस्सा होता है और वो कहता है कि ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद इन दोनों में यहाँ से झगड़ा हो जाता है और सोयुन का भाई गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है। आफ्टर that सोह्यून प्रोफेसर पार्क से मिलता है। प्रोफेसर पार्क बहुत ही अच्छे इंसान होते हैं, तो वो सोयुन को समझाते हैं और वो कहते हैं कि हमें कभी-कभी लोगों से हेल्प ले लेनी चाहिए, वो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा केयरफुल रहते हैं। तो कहते हैं कि तुम्हें उस इंसान को रिप्लाई कर देना चाहिए जो कि तुम्हारे लिए हेल्प करने के लिए हमेशा आगे खड़ा रहता है और तुम्हें हमेशा कॉल करता है। उनको ये सारी बातें सुनकर सीधा जून की याद आती है और यहाँ पर प्रोफेसर पार्क कहते हैं कि वो जब भी चाहे वो हमेशा उसके लिए फ्री रहेंगे। जब कोई तुम्हारी हेल्प करे तो हमेशा उनको ना मत बोलो, उसे मदद लेने में कोई भी दिक्कत नहीं है जो कि तुम्हें दिल से अपना मानते हैं। इसके बाद सोयुन जून से बात करने के लिए उसे अपने पास बुलाता है। जून ने पहले ही उसकी मॉम की सर्जरी के लिए पैसे भर दिए थे, जो कि उनको उसके भाई से पता चला था। तभी वो जून को थैंक यू बोलता है और कहता है कि वो जितनी जल्दी हो सके उनको लौटाने की कोशिश करेगा। तभी जून कहता है कि तुम्हें इसकी ज़रूरत नहीं है। इसके बाद ये दोनों इनडायरेक्टली अपनी मिस्टेवर लाइफ के बारे में बात करते हैं। इसके बाद अगले दिन सोयुन का बिहेवियर काफ़ी चेंज होता है और वो सभी से काफ़ी अच्छे से बात कर रहा था। तभी सोबिन उससे अपने नोट्स देती है तो वो भी सोह्यून एक्सेप्ट कर लेता है। उन सभी को लंच पे इनवाइट करती है। तभी सोयुन उनसे कहता है कि नहीं, आज वो इन दोनों को लंच पे ट्रीट करेगा। उसके बाद जून और सुबिन सरप्राइज होते हैं, क्या ये सोयुन ही बोल रहा है या फिर उनके कान ही बज रहे हैं। इसके बाद ये सभी लंच करने के लिए जाते हैं और इन दोनों की खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं रहता, क्योंकि सोयुन ने पहली बार इन दोनों को लंच पर इनवाइट किया था। और इतने में ही मीजो भी वहाँ पर आ जाती है, जो कि पहले से मन बनाकर आई थी कि आज तो वो अपनी फीलिंग्स को पक्का शेयर कर कर ही रहेगी। इसके बाद वो सोयुन के बगल में जाकर बैठ जाती है। सोयुन का स्केच बनाया था जो कि उसने उसके प्रोफाइल पर लगाया था। इसके बाद वो सोयुन को दिखाते हुए सोयुन कहता है कि मैं हूँ। तभी मीजो कहती है कि हाँ बिल्कुल। अब जून उसे देख वो कहता है कि क्या ये मैं हूँ? नहीं नहीं, मुझे लगता है सुबिन है। मतलब वो एक तरह से उसका मजाक उड़ा रहा था। तभी सुबिन उससे कहती है कि बस बस अब ज़्यादा मत बोलो, नहीं तो मीजू को गुस्सा आ जाएगा। उसके बाद मीजू सोयुन को बात करने के लिए बाहर बुलाती है और वो उसे बोल ही देती है कि वो उसे लाइक करती है। विद इन थ्री सेकेंड सोयुन का रिप्लाई होता है कि नहीं, वो उसे लाइक नहीं करता। मीजू उसके बाद वहीं पे बैठकर रोने लगती है और कहती है कि तुमने तीन सेकंड के अंदर ही इसका रिप्लाई कर दिया। वैसे वो सोयुन को बहुत ही ज़्यादा पसंद करती है। अभी सोयुन उसे रोते हुए देखता है तो उसे फिर से पलट कर देखता है और यहीं पर यंगरान भी इन दोनों को देख रही थी और यंगरान ने ऐसा पहले कभी भी नहीं देखा कि सोयुन ने किसी को पलट के देखा हो। उसके बाद सोयुन को देखते हैं जो कि अपना सामान बटोर कर कहीं पे जा रहा होता है। उसके बाद जून सोयुन की डायरी देखता है तो उसमें आज की डेट काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट हो रखी थी और उस पर लिखा था कि अब सब कुछ ओवर हो चुका है। इसके बाद जून को लगता है ज़रूर सोयुन के साथ कुछ हुआ है और वो आसपास सोयुन को ढूंढने लगता है, लेकिन सोयुन यहाँ पर ब्रिज के पास में अकेले बैठकर वहीं पर सो जाते हैं। उसे अपने सपने में उसके डैड दिखते हैं और आफ्टर दैट वो अपने डैड के गले लगकर वहाँ पर रोने लगता है। वो कहता है कि वो अपनी मॉम और अपने भाई का ख्याल नहीं रख पाया और वो कितना ज़्यादा यूजलेस है। तभी उसके डैड उसे कंसोल करते हैं, जाहिर कर रहे थे कि वो यूजलेस कभी भी नहीं है और ना ही कभी होगा।
इसके बाद जब सोयुन की आंखें खुलती हैं तो जाकर सीधा उनके अपार्टमेंट के बाहर खड़ा हो जाता है। तभी जून उसके पास आता है, उसे अपने साथ रहने के लिए इनवाइट करता है और वो कहता है कि उसके लिए कितना ज़्यादा परेशान हो रहा था। जून इस बार उसे मना नहीं करता और वो कहता है कि वो इसके लिए सॉरी है कि वो इस बार मना नहीं कर सकता। दोनों साथ में रूममेट बनकर रहने के लिए मान जाते हैं। और इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पे खत्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।